Welcome back to the channel friends. अगर आप अपने बालों को नेचुरल और प्राकृतिक तरीके से कलर करना चाहते हैं तो ये वीडियो को पूरी एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही नेचुरल तरीके से इस रेमेडी को आप प्रिपेयर कर सकते हो। इसके लिए आपको लेना है एक कप पानी और लोहे के बर्तन में आप इसे ज़रूर प्रिपेयर करिए ताकि आपके बालों में ये आयरन तत्व मिलते रहे। तो यहाँ पर हम लेंगे एक चम्मच के तकरीबन कॉफ़ी। कॉफ़ी हमारे बालों को सिल्की सॉफ्ट और शाइनी बनाती है और एक प्राकृतिक रंग देने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो एक बड़े चम्मच आपको यहाँ पे कॉफ़ी का यूज़ ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आपके बाल काफ़ी सॉफ्ट, सिल्की और शाइनी रहे। उसी के साथ में दोस्तों, जब हम इस रेमेडी को प्रिपेयर कर रहे हैं तो एक बात का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बालों को एकदम साफ़ सुथरा रखिए ताकि इसका कलर बहुत ही अच्छी तरह से चढ़ जाए आपके बालों पर। सर्दियों का मौसम शुरू है दोस्तों और इसी तरह से आप अपने स्कैल्प को क्लींस करना बहुत ज़रूरी है ताकि बैक्टीरिया ना पनपे। तो इसके लिए आपको नीम पाउडर का यूज़ ज़रूर करते रहना चाहिए। सर्दियों के मौसम में अक्सर देखा जाता है बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो जाती है, ईचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे कि बाल जो हैं वो टूटना झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं और अलग से तो बाल सफ़ेद होने ही लग जाते हैं। ये बहुत बड़ा रीज़न है। तो इस रेमेडी को छोटे बच्चे हैं तभी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। लाइक अगर 15-16 ईयर के बच्चे हैं, अगर बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो ये रेमेडी आपके लिए 100% सक्सेसफुल है। यहाँ पर आपको लेना है आंवला, रीठा और शिकाकाई का पाउडर, जो कि मैंने तीनों को एक साथ मिक्स कर लिया है और यहाँ पर ऐड कर दिया है। एक चम्मच आपको ले लेना है इसे। इसी के साथ में जटामांसी लेना है। जटामांसी आपके सफ़ेद बालों को काला करने के लिए 100% ये वर्क करते हैं, नॉरिशमेंट देते हैं आपके बालों में। मॉइस्चराइज जो होता है, अगर मॉइस्चर खो जाता है आपके बालों से तो जटामांसी उसे फुलफिल करने का काम भी करती है। साथ ही साथ बालों को नेचुरल तरीके से ये कलर करती है। आपको कोई केमिकल या फिर कोई केमिकल पाउडर मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जटामांसी सबसे ज़्यादा सफिशियंट होता है। उसी के साथ में आपको लेना है यहाँ पर दालचीनी। जी हाँ दोस्तों, दालचीनी का पाउडर बना रख लीजिए और ये आपके लिए हमेशा यूज़फुल होने वाला है। तो क्या करना है आपको, अच्छी तरह से इसे बॉईल देना है। बॉईल करना है कम से कम एक मिनट के लिए और आपके बाल जो है एकदम साफ़ सुथरे होने चाहिए। तो हमारा ये जो नेचुरल सा डाई है ये प्रिपेयर हो चुका है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे अप्लाई करेंगे अपने बालों पे। कम से कम इसे एक से दो घंटे अपने बालों पे लगा करके छोड़ दीजिए और सेम डे आप शैम्पू कर सकते हैं, बट हर्बल शैम्पू का ही यूज़ करिए ताकि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की और सॉफ्ट रहें और नेचुरल तरीके से आप अपने बालों को इस तरह से काला कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए please like share and subscribe करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।